आज के इस लेक्चर के अंदर हम pre-algebra को फाइनलाइज करेंगे और आज इस लेक्चर के अंदर pre-algebra को फिनिश करके हम एलिमेंट्री algebra की तरफ चलेंगे। algebra क्या है? algebra बेसिकली data science के अंदर mathematics का रोल जो है वो हम स्टडी कर रहे हैं। किस तरीके से algebra यानी कि इक्वेशंस, उनकी एक्सप्रेशंस, वेरिएबल क्या होता है, कांस्टेंट क्या होता है, कोएफिशिएंट क्या होता है, ये सारी चीज़ें हम देख रहे हैं और साथ में algebra को रिजॉल्व करने के कुछ मेथड्स भी हम देख रहे हैं। तो आज के इस लेक्चर के अंदर स्टार्ट करते साथ ही हम डायरेक्टली अपने जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है वहाँ पे चले जाते हैं, जो है the ultimate guide to ultimate zero to hero guide to pre algebra. इसको आपने अच्छे तरीके से पढ़ लिया होगा, जैसा कि मैंने कल वाले लेक्चर के अंदर भी आपको बताया था। तो आज जो है हम इसके ऊपर फर्दर जो है अपनी, अ, डेसिमल से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि हमने डेसिमल से कल इसको छोड़ा था यहाँ पे। तो हमने कल fractions देखी, fractions के बाद कुछ और भी, अ, हमने टर्मिनोलॉजीज देखी, मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, डिवाइड कैसे करते हैं और हम ऐड कैसे करते हैं fractions को, और fractions को किस तरीके से हम रिजॉल्व करते हैं। इसके अंदर हम देखने वाले हैं decimals को। Decimals क्या होते हैं और fractions जो हैं वो decimals में कन्वर्ट कैसे होती हैं। सिंपली जब भी कोई फ्रैक्शन होती है उसका मेन रोल ये होता है कि आप एक फ्रैक्शन यानी कि बटे के अंदर या थ्री बाई फोर, जब तीन को चार में डिवाइड किया जाए तो इसको क्या बोला जाता है। अब जब तीन हिस्सों को चार में डिवाइड करते हैं तो एक के जुम्मे कितना हिस्सा आता है, that is our decimal points, और इसको हम डेसिमल पॉइंट्स के अंदर रिजॉल्व भी कर सकते हैं क्योंकि three by four is equal to point seven five. तो जब भी आप fractions को रिजॉल्व करते हैं बाय योर ओन हैंड या आप कैलकुलेटर का इस्तेमाल करते हैं तो आप decimals पॉइंट्स वैल्यूज़ के अंदर अपने, अ, डेटा को ले जाते हैं। ऐड कैसे करते हैं, सब्ट्रैक्ट, मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कैसे करते हैं, करते हैं decimals को। You know better कि जब भी हम पॉइंट फाइव और पॉइंट टू फाइव को करेंगे तो हम पॉइंट के बाद जो है अपना हिस्सा जो है वो, अ, रखते हैं। फॉर एग्जांपल अगर पॉइंट फाइव है और दिस इज़ पॉइंट टू फाइव, तो जब हम इनको दोनों को ऐड करेंगे तो ये पॉइंट सेवन फाइव हो जाएगा। एंड इसी तरीके से अगर हम पॉइंट फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे पॉइंट टू से तो ये पॉइंट वन हो जाएगा। So these are few things जो कैलकुलेटर के इस्तेमाल से भी आ सकते हैं, और वैसे आप अगर हैंड रिटन algebra के बेसिक लेक्चर्स अगर आपने लिए हुए हैं तो आप वहाँ से भी इनको देख सकते हैं। अ, कुछ लोग जो हैं उनको हैंड रिटन, अ, डेसिमल पॉइंट्स को रिजॉल्व करना नहीं आता, तो सिर्फ एक मैं एग्जांपल दूंगा and then we will move forward. और जो नेक्स्ट हमारा इसी में टॉपिक होगा वो होगा round, rounding the decimal point. Decimal points को हम कैसे राउंड करते हैं, यानी कि अगर ज़्यादा हमारे पास वैल्यूज़ आ जाएं तो हम कितना राउंड ऑफ करके अपने डेसिमल पॉइंट्स को लेके आ सकते हैं और डेसिमल वैल्यूज़ को हम किस तरीके से मद्देनज़र रखते हैं। ठीक है, ओके। देन हमारे पास नेक्स्ट आता है decimal places and significant figures. Decimal places जो होती हैं वो क्या होती हैं और सिग्निफिकेंट फिगर्स के अंदर ये कैसे कैलकुलेट की जाती हैं। डेसिमल प्लेसेस जो होती हैं वो count the numbers after the decimal points. Decimal points के बाद जो आपका नंबर होता है उसको देखा जाता है। Significant figures include all the meaningful digits in a number, not just after the decimal. For example In 123.45 there are 2 decimal places, यानी कि after decimal how many decimal places are there, and 5 significant figures. Total हमारे पास सिग्निफिकेंट फिगर्स जो हैं वो 5 हैं, जो डेसिमल प्लेसेस हैं वो हमारे पास 2 हैं, यानी कि पॉइंट के बाद हमारे पास कितनी स्पेसेस हैं। अब इसी चीज़ को हम अपने वाइट बोर्ड पे देखते हैं कि किस तरीके से रिजॉल्व किया जाता है fractions को, और fractions जब रिजॉल्व करते हैं तो किस तरीके से हम उनको, अ, मद्देनज़र रखते हुए, अ, fractions को रिजॉल्व करके हम डेसिमल पॉइंट्स को हल करते हैं। सबसे पहली चीज़ है फ्रैक्शन के अंदर किसी चीज़ को कैसे लेके आना है। फॉर एग्जांपल ये हमारे पास एक 7 रुपये हैं एक बंदे के पास, और आप कहते हैं कि जी एक में डिवाइड कर दो, तो 7 को एक में डिवाइड करेंगे तो एक जो बंदा होगा उसके पास 7 ही रहेंगे। 7 रुपये को 2 में डिवाइड अगर आप करते हैं तो ये आ जाता है, कितना आएगा अगर आप खुद से अंदाज़ा लगाएं, 2 3 बार 6, पीछे 1 बचता है, तो अगर मैं पॉइंट लगाऊंगा तो ये 10 हो जाएगा, सो 2 5 बार 10, तो दिस वुड बी 3.5। तो ये हमने डेसिमल, अ, जो fractions हैं उन्हें रिजॉल्व कर लिया। तो फ्रैक्शन को आप इस तरीके से रिजॉल्व करते हैं और बेसिकली आप कैलकुलेटर के थ्रू भी कर सकते हैं। And the next thing is हम किस तरीके से हमारे पास जो डेसिमल पॉइंट्स आते हैं, ये वाले जो पॉइंट्स हैं, इनकी क्या वैल्यू होती है। अगर आप गौर करें, अगर आपके पास 3.5 और ये एक वैल्यू है, इसका मतलब है कि आपके पास 3 रुपये और 50 पैसे हैं, ठीक है। लेकिन आपने यहाँ पे ज़ीरो नहीं लगाया हुआ, अगर लगा देते हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, नहीं भी लगाते तो इट्स अंडरस्टूड कि यहाँ पे ज़ीरो है, और डेसिमल पॉइंट के बाद जितने मर्जी ज़ीरो लगाते रहें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। क्यों? क्योंकि डेसिमल पॉइंट्स के बाद ज़ीरो की वैल्यू नहीं होती। हाँ, कंसिडरेबली उसकी वैल्यू, अगर मैं 3.5 लिखता हूँ तो इसका मतलब यही है कि 3 रुपये 50 पैसे, अगर 3.50 लिखता हूँ तो इसका मतलब भी यही है। तो डेसिमल प्लेस के बाद जब ज़ीरो आता है and that zero is coming after a number, another integer, ठीक है, पॉजिटिव इंटीजर, तो उसको हम ज़ीरो को कोई वैल्यू नहीं देते। बट अगर यही ज़ीरो 3.501 से पहले आए और यहाँ पे 5015 आए पॉइंट के बाद, तो ये हमारे पास वैल्यू रखता है। क्यों? क्योंकि ये जो वैल्यू है हमारे पास 1 और 5 की, ये थाउजेंड्स पार्ट है, ये हंड्रेड पार्ट है, पार्ट है और ये भी हमारे पास टेंथ पार्ट होता है। सो बेसिकली इनको हम डेसिमल प्लेसेस काउंट करते हैं और डेसिमल प्लेसेस क्या होती हैं इनको हम देखते हैं। लेकिन उससे भी पहले अगर मेरे पास 3 रुपये हैं, जमा 2 करता हूं तो ये मेरे पास कितने हो जाते हैं, 5, ठीक है। लेकिन अगर इसी के पास जो पहले मेरे पास है वो 3.5 रुपीज़ है, यानी कि 3.5 रुपये, और यहाँ पे मेरे पास अढ़ाई हैं, तो ये 5 और प्लस ये वाला पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव मिलके भी आपका 6 बना देगा, यानी कि ये 5 प्लस 1 इज इक्वल टू 6 हो जाएगा। सो द डेसिमल प्लेसेस को जब हम ऐड करते हैं तो जब ये 5 और 5 10 हो जाती हैं तो 10 जो है हमारे पास वो डेसिमल प्लेस से जंप इन करके प्रॉपर इंटीजर में आ जाता है, ठीक है। So that is why we can add this into here. और ये बेसिक कैलकुलेशन है, आपने इस पर प्रैक्टिस की होगी तो मैं इस पर ज़्यादा टाइम नहीं लगाता।
इसी तरीके से 3.5 में से अगर आप माइनस करते हैं 2.5 को, तो आपको पता है कि आपके पास पीछे क्या बचता है, 1। ये तो कैलकुलेट करके आपको पता चल जाता है कि पीछे 1 बच रहा है। लेकिन अगर आप 2.5 को यहाँ पे लिख के और इस, इस तरीके से माइनस करेंगे, यानी कि इसको सोल्यूशन के अंदर लेके आएंगे, then you can actually resolve this thing. 5 में से 5 में से 5 गए 0, पॉइंट वैसे का वैसे आ गया, और 3 में से 2 गए 1, तो ये बेसिकली 1.0 है, ठीक है। तो मैंने जैसे आपको बताया पॉइंट के बाद 0 की वैल्यू नहीं होती, तो this will be equal to 1 simply, ठीक है। तो ये हमारे पास 1 के इक्वल वैल्यू जो है वो आ चुकी है। And this is how you can actually do a lot of, uh, uh, decimal places के division and subtraction and other things as well. तो मैं इसको ज़्यादा दूर तक नहीं लेके जाता, सिंपली आपको मल्टीप्लिकेशन बता देता हूँ। 0.5 मल्टीप्लाइड बाय 2, इसका लिटरल मतलब है कि 0.5 को हम 2 दफ़ा ऐड कर लेते हैं, ठीक है। तो ये किसके इक्वल होगा, 1 के, तो इसका आंसर भी 1 है, इसका भी 1 है। तो बेसिक कैलकुलेशन जो है ये आप कैलकुलेटर के अंदर भी कर सकते हैं, एक्सेल के अंदर भी, पाइथन के अंदर भी, but I am just showing you के डेसिमल क्या होते हैं। इसके तरीके से हमारे पास फिर एक कॉन्सेप्ट आता है डेसिमल प्लेसेस का, ठीक है। अब मेरे पास सिग्निफिकेंट फिगर्स और decimal places, significant figures and decimal places क्या होती हैं हम इनको देखते हैं, और इसी से हम राउंड ऑफ का कॉन्सेप्ट जो है अपने पास लेके आते हैं, ठीक है। Rounding off, rounding off significant figures and decimal places. अब मेरे पास यहाँ पे एक वैल्यू है लिखी हुई विच इज 5.23549, ठीक है। तो सबसे पहली चीज ये होता है डेसिमल यानी कि इशारिया। इशारिये के बाद कितनी प्लेसेस आपके पास अवेलेबल हैं, यहाँ पे अगर गौर करें तो ये 5 हैं, तो यहाँ पे हमारे पास 5 डेसिमल प्लेसेस जो हैं वो आ रही हैं, यानी कि मेरे पास टोटल जो हैं डेसिमल प्लेसेस वो 5 हैं इस वक्त, ठीक है। 1 2 3 4 और ये 5, ये 5 डेसिमल प्लेसेस मेरे पास हैं। अब अगर मैं चाहता हूं कि 5 की बजाय ये 2 डेसिमल प्लेसेस में चीज़ कन्वर्ट हो जाए तो वो मैं कैसे करूंगा? सो यूजुअली उसके लिए रूल क्या होता है, मैं आपको एक और एग्जांपल दिखाता हूं, यहाँ पे आप गौर कीजिएगा। मेरे पास है 5.236749, ये मेरे पास होगी टोटल 6 डेसिमल प्लेसेस। डेसिमल के बाद कितने हैं, 6 पॉइंट्स हैं। अब इसको मैं राउंड ऑफ करता हूँ, 9 को राउंड ऑफ करूंगा तो ये यहाँ पे 5 हो जाएगा, ठीक है। वो कैसे, जब भी कोई वैल्यू 5 से बड़ी होती है, तो उसके पीछे वाले में आप एक ऐड कर देंगे, ये रूल है, ठीक है, राउंड ऑफ करने का, यानी कि ये 9 है तो पीछे 4 आ जाएगा, अ, पीछे 1 ऐड हो जाएगा, तो ये 5 हो गया। अब एक और चीज़ है कि जब 5 आपके पास है तो अक्सर औकात लोग कहते हैं कि 5 का फिर हम क्या करें, तो मैं अक्सर यही कहता होता हूँ कि अगर आपके पास 5 यहाँ पे आ रहा है और आप राउंड ऑफ कर रहे हैं, at least you can add 1 into the next digit. क्यों? क्योंकि ये देखो ये 5 है, अब 5 को अगर मैं फर्दर राउंड ऑफ करता हूँ, मैं इसको दोबारा से लिख लेता हूँ, तो ये मेरे पास है जनाब 7, 7 को जब 1 ऐड करूँगा तो 8, तो बेसिकली 8 पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा क्योंकि ये ऑलरेडी 5 से ज़्यादा थी। तो इसके बाद हम यहाँ पे 6 में 1 ऐड कर लेते हैं तो ये हो जाएगा 7, 7 को दोबारा से अगर देखेंगे 3 और 1 4, क्योंकि ये 5 से ज़्यादा हैं वैल्यूज़ तो हम 3 और 1 4 इसको बोल देंगे। एट द एंड हमारे पास 5.24 जो है 2 डेसिमल प्लेसेस के ऊपर वैल्यू आ जाएगी, 24, ये 2 डेसिमल प्लेसेस पे हम आ गए फ्रॉम 6 डेसिमल प्लेसेस, ठीक है। अब जिस तरीके से हम आए हैं इसको राउंडिंग ऑफ Decimals बोलते हैं, यानी कि डेसिमल को राउंड ऑफ करना, ठीक है। तो ये हमारे पास 2 डेसिमल प्लेसेस पे हम आ गए। अब अगर आप गौर करें, हमारे पास यहाँ पे इस एक चीज़ के अंदर 1 2 3 4 5 6 और 7, 7 जो हैं ये सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं, यानी कि सारी फिगर्स का इसके अंदर रोल मौजूद है, ठीक है। यूजुअली ये नहीं होता कि आपने सिग्निफिकेंट फिगर्स को सिर्फ, अ, देखना है और आपने कहना है कि ठीक है जी पॉइंट के बाद 2 वैल्यूज़ जो हैं वो हमारे पास सिग्निफिकेंट फिगर्स की हैं। ये 7 आपके पास सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं, लेकिन डेसिमल प्लेसेस के बाद आपके पास 6 वैल्यूज़ हैं, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि डेसिमल प्लेसेस 6 हैं और वैसे टोटल 7 हैं, ठीक है। तो अगर आप इसकी बात करें 5.24 की, इसमें डेसिमल प्लेसेस 2 हैं लेकिन टोटल फिगर्स हैं 1 2 और 3, ठीक है, यानी कि 1 2 एंड 3। तो ये मेरे पास सिग्निफिकेंट फिगर 3 होगी, डेसिमल प्लेसेस मेरे पास 2 होगी। तो इस तरीके से आप Decimals जो हैं उनको रिजॉल्व करते हैं और Decimals को अंडरस्टैंड करते हैं। Decimals क्यों ज़रूरी हैं? जब आपको इशारिये का पता होगा तो बेसिकली पाइथन के अंदर ये एक फ्लोट नंबर की तरह काम करता है, और जब आप फ्लोट नंबर को डील कर रहे होते हैं then you need to have many things in your mind, क्योंकि अक्सर औकात आपने फ्लोट को राउंड ऑफ भी करना होता है, आपको डेसिमल प्लेसेस वैल्यूज़ का भी पता होना चाहिए, जो data science में बहुत ज़रूरी है। अक्सर औकात आपको कॉलम्स ऐसे मिलते हैं जिनकी डेसिमल प्लेसेस 9, 10, 11, 12 तक भी होती हैं, then you have to round off them until 2 decimal places और 3 डेसिमल प्लेसेस। और यही आज का क्वेश्चन भी है आपके असाइनमेंट का कि कितनी decimal places are enough when you are dealing with the data on a bigger level. Usually मैं आपको बता देता हूँ 2 से 3 होती हैं, but you have to find an answer with a proper दलील। तो इसी के साथ हमारा ये जो चैप्टर है डेसिमल प्लेसेस का, ये वाला यहाँ पे ख़त्म होता है।